Hello guys, this is Mayank, welcome to my channel. और आज हम देखने वाले हैं जो indian polity जो बुक है M.Laxmikant, और जो Drishti ias में अगर आप फाउंडेशन कोर्स लेते हैं तो उसके साथ जो बुक मिलती है indian polity के लिए, और ये बेसिकली हम इन दोनों बुक्स का जो है वो कंपैरिजन करने वाले हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। तो पहले जो हम देखेंगे, पहले हम देखेंगे indian polity के बारे में कि indian polity जो बुक है वो कैसी बुक है। तो इसको थोड़ा साइड करते हैं और हम indian polity जैसा कि आप देख सकते हैं ऐसी कुछ है, सिक्स रिवाइज एडिशन है ये indian polity का, जिसको काफ़ी लोग M.Laxmikant भी बोलते हैं, और ये एम सी ग्रोहिल इनके द्वारा ये निकाली जाती है। और इधर आप देख सकते हैं सिविल सर्विसेज के लिए ये इसमें लिखा हुआ है civil services and other state examination के लिए indian polity जो बुक है, और इसके सेलेंट फीचर्स हैं, इसमें एटी चैप्टर्स हैं, ठीक है। इसमें काफ़ी ये देखिए ये ऐसी कुछ बुक आती है। और अब हम इसको खोलते हैं और अंदर चलते हैं। इसमें इधर कोड आता है जिसको आप स्कैन करके ऑनलाइन इसकी जो भी कॉपी वगैरह मिलती है वो आप ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। ये indian polity की जो बुक है, अभी हम इसमें पहले इंडेक्स में चल लेते हैं, ठीक है गाइस। और ये इधर ईयर वाइज ब्रेकअप ऑफ दे रखा है, U P S C questions on Indian polity. ये पहले बेसिकली ये प्रीवियस ईयर्स का एनालाइज आता है, ये प्रीलिम्स का दे रखा था, अभी ये मेंस का है, ठीक है। अभी UPSC का सिलेबस दिया हुआ है, पेपर वन में indian polity में ये है और पेपर थ्री में जनरल स्टडीज़ में, ठीक है। अब इसमें ये ये कंटेंट है, अगर मैं आपको थोड़ा नज़दीकी से दिखाऊं तो आप देखिए इसके अंदर ये पार्ट वन कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क। तो हम इसमें बेसिकली जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो टॉपिक है वो हम इसके अंदर कंपेयर करने वाले हैं। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो टॉपिक वन है वो कंपेयर करने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए आपको पूरी इंडेक्स देख सकते हैं आप इसमें, ये देखिए टोटल इसमें एटी चैप्टर्स हैं, तो इसका जो ये कंटेंट्स है काफ़ी लंबे होने वाले हैं। पार्ट थ्री सेंट्रल गवर्नमेंट, देखिए स्टेट गवर्नमेंट, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, ठीक है। अगर आपको कोई बाहर की अलग ये वॉइस आए तो ये बाहर के लोग डिस्टर्ब करते रहते हैं वीडियो बनाने में, तो आप इसको अवॉइड करिएगा। Political dynamics, working of the constitution, ये देखिए यहाँ लिस्ट ऑफ टेबल्स की लास्ट में जो टेबल्स एंड क्या किस किस चीज़ की टेबल है, कौन कौन सी, काफ़ी ज़्यादा टेबल्स दी हुई हैं इसके अंदर। ये देखिए अब इसमें जो पार्ट वन है वो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क है और उसके अंदर जो इलेवन टॉपिक्स हैं और फर्स्ट टॉपिक जो है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। तो हम बेसिकली इस टॉपिक ये टॉपिक दोनों में कंपेयर करेंगे, इसमें भी और जो दृष्टि की बुक्स हैं इनमें भी, तो उससे पता चल जाए कौन बेटर है। और अकॉर्डिंग टू you आप जज कर लेना, मुझे जो बेटर लगेगी वीडियो के एंड में मैं आपको वो बता दूंगा। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, आपको मैं पास से दिखाऊँ तो ये ये देखिए ऐसा कुछ इसके अंदर पूरा इसके अंदर नोट्स बनाते हैं अपन वैसे शॉर्ट में और अच्छे से लिखा हुआ है। देखिए the company rule regulating act amending act of seventeen eighty one, ठीक है। आ, ये देखिए the features of the act were as follows, charter act eighteen eighty three, ये देखिए the crown rule ऐसे, ठीक है। साइमन कमीशन जो है वो काफ़ी चीज़ें हाईलाइट कर रखी हैं जो मेन मेन है वो, ठीक है। और यहाँ फिर आ जाती है इसमें ऐसे कुछ को दिखाऊँ तो ऐसे कुछ टेबल्स वगैरह दे रखी हैं, ठीक है। First cabinet of free India, ऐसी कुछ टेबल्स हैं इसके अंदर। और ये देखिए यहाँ सेकंड चालू हो रहा है इसका part making of the constitution. और ये जो यहाँ लास्ट में जो है नोट्स एंड रेफरेंस के लिए कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, बाकी क्वेश्चन वगैरह कुछ भी नहीं है। तो इसके अंदर हर सारी ख़त्म होने के बाद ये इसके अंदर ऐसे ही दिया हुआ है, ठीक है। ये इसमें सेकंड आ गया मेकिंग ऑफ the constitution, इसमें टोटल इलेवन है, ठीक है। जैसे अपन देखें कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के अंदर टोटल जो टॉपिक्स थे वो इलेवन टॉपिक्स थे। जैसे basic structure of the constitution, अब यहाँ से जो है वो चेंज होगा, ठीक है। Part two system of the government, तो इसमें यहाँ पे भी क्वेश्चंस नहीं है, ये देखो नोट्स एंड रेफरेंस ही है, ठीक है। और जो अगर आप इसके लास्ट में देखें तो इसके लास्ट में जो है वो प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए हुए हैं indian polity के, ठीक है। और और पीछे देखें तो मेंस के जनरल स्टडी के जो क्वेश्चंस वगैरह हैं टेस्ट पेपर में आए हुए वो दिए हुए हैं। और अपेंडाइसिस दिए हुए हैं जिसमें ये देखिए इसमें आर्टिकल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह ये सब अगर आपको वहाँ से थोड़ा अगर दिखाऊँ तो ये देख लीजिए। अब इसमें इनको ऐसे article of the constitution, union territory, citizenship ऐसे दे रखे हैं। और बीच में इसमें टेबल वगैरह भी हैं। ये proper subject of union state and concurrent list जो भी हैं ये सारा इसमें मेंशन कर रखा है, अमेंडमेंट्स, ठीक है। ये ऐसे टेबल की फॉर्म में ये देखो स्पीकर ऑफ the Lok Sabha की जो है वो टेबल दे रखी है, सब चीज़ों के टेबल से बता रखे हैं। पर क्वेश्चंस वगैरह काफ़ी कम है इस बुक के अंदर। बाकी अगर आप इसको पूरा पढ़ लेते हैं तो पॉलिटी पूरा कवर हो जाती है। तो अब हम दृष्टि की बुक्स के बारे में देखते हैं। तो ये जो बुक है ये आपको वैसे अगर आप परचेज़ करना चाहो तो वैसे परचेज़ नहीं कर सकते। और अगर आप कोई कोर्स इनका ज्वाइन करते हो तो इन आपको दो पार्ट में मिलेंगी ये Indian polity and governance part one and part two.
अब हम इसको देखते हैं, इसको पहले पीछे देख लें तो पीछे कुछ भी नहीं है, इनके चैनल वगैरह मेंशन किए हुए हैं। और ये बता दूँ कि ये इंग्लिश मीडियम बुक्स हैं, जो इंग्लिश मीडियम का कोर्स लेते हैं, हिंदी वालों के लिए हिंदी में आती हैं, ठीक है। तो ये देखिए, अब इसमें भी पहले यही है historical underpinning of the constitutionalism, ठीक है। और इसमें इधर पहले ट्रेंड एनालिसिस दिया हुआ है मेंस का और प्रीलिम्स का बहुत ही अच्छे से, ठीक है। आप आप इसको देख सकते हो अच्छे से एकदम, आप इसको पढ़ लेना। और ये UPSC सिलेबस जो indian polity का है वो दे रखा है, ठीक है। अगर आगे चलें तो फिर फिर इसका पूरा कंटेंट्स दे रखे हैं, ठीक है। ये देखिए सिटीजनशिप, प्रियम्बल, फंडामेंटल ड्यूटीज़, ये देखिए काफ़ी मतलब अच्छे से मैनेज कर रखा है। ये देखिए काफ़ी काफ़ी कंटेंट जो है वो काफ़ी पेजेस में है। और जैसा कि अब हम इसमें कंटेंट ख़त्म हो जाता है यहाँ पे, और यहाँ चालू होता है हिस्टोरिकल अंडरपिनिंग, ठीक है। Rule of law, what is constitution, इसमें एकदम बेसिक से दिया हुआ है, और भी बेसिक से उससे भी ज़्यादा, ठीक है। जैसे अब इसमें भी यही था, देखिए उसमें फर्स्ट पेज में ही आ गया था regulating acts, Pitt's act, charter act, ये सारे एक्ट्स दिए हुए हैं। Need for a constitution mention कर रखा है। और ये आगे सभी एक्ट जैसे उसमें दे रखे थे वैसे मेरिट, शॉर्ट कमिंग्स ऐसे वगैरह सब दे रखा है। अगर मैं आपको एक बार नज़दीकी से दिखाऊं तो ये देख लीजिए आप, ठीक है। साइमन कमीशन उसमें भी दे रखा था, ठीक है। और यहाँ टेबल की फॉर्म में जो है वो फीचर्स, ये सारे डिफरेंसेस, सिमिलरिटीज़ वगैरह सब मेंशन करके इसमें भी टेबल्स बना रखी हैं। बस उसमें वो ग्रीन कलर यूज़ किया गया, इसमें ब्लैक एंड वाइट में ये है बेसिकली पूरी बुक जो है। और इधर जो ये चैप्टर ये ख़त्म हो गया है। और इसमें आप लास्ट में देखिए, ये देखिए ये जो प्रीलिम्स में जो क्वेश्चन आते हैं इससे वो दे रखे हैं, ठीक है, कब कब आए हुए हैं। और जो ये देखिए पीछे इसके आंसर की दे रखी है, ये देखिए। और फिर नीचे जो है दो मेंस के क्वेश्चन दे रखे हैं जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन और ट्वेंटी सिक्सटीन में आए हुए हैं। तो बेसिकली ये इस बुक का जो है वो गुड फीचर है कि छोटा टॉपिक कवर करेगी और फिर आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे प्रैक्टिस के लिए, और वो आप प्रैक्टिस करके पता लगा सकते हैं कि आपको ने कितना पढ़ा है या फिर आपको कितना इस टॉपिक समझ में आया है, वो आपको पता लग जाएगा। तो ऐसा तो ये था। अगर मैं आपको इस पार्ट टू का भी कंटेंट देखना चाहते हैं आप तो वो, वो भी दिखा देता हूँ जल्दी से। बाकी तो सारी सेम है, ये देखिए पीछे से सब सेम है क्योंकि उसी का तो पार्ट टू है। अगर हम इसमें देखें तो इसमें ट्राइब्यूनल्स वगैरह, role of civil services in democracy, governance, transparency, ये है schemes of schemes and policies जो भी हैं वो सब दिए हुए हैं। यहाँ सिलेबस ये जो कवर कर रही है indian polity का सिलेबस, वो इसमें भी ट्रेंड एनालिसिस दिया हुआ है, इसमें जो टॉपिक्स हैं उनके, ये इसमें जैसे चैप्टर वन देख लो है ट्राइब्यूनल्स, ठीक है, इसके अंदर सब पॉइंट बाय पॉइंट दिया हुआ है और ये ख़त्म हो गया यहीं पे, और यहाँ पे इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आ गया, ठीक है। ऐसा कुछ है, ऐसे ही इसमें ये सारी बुक ऐसी हैं। और अगर आपने, मैंने पहले ये जो दो बुक्स हैं ये इनका कंपलसरी इंग्लिश और कंपलसरी हिंदी का जो है वो रिव्यू किया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो देखिए। और आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए।